वेलकम दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी तीन plants की जानकारी जो कि purple कलर के leaves वाले होते हैं। पहला प्लांट ये है wandering jew, जो भी मैंने हाथ में पकड़ा हुआ है और इसकी मैं कई सारी डालियाँ बाहर अपने balcony से लेकर के आई हूँ। सेकंड वाला ये purple heart का प्लांट है और थर्ड मैं थोड़ी देर बाद आपसे डिस्कस करती हूँ। तो सबसे पहले हम wandering jew पे बात कर लें। फ्रेंड्स, ये प्लांट अपने leaves की खूबसूरती के लिए जाना जाता है और जैसा कि आप देख ही रहे हैं स्क्रीन पे, इसके leaves मल्टी कलर्ड होते हैं। फ्रंट में ये ग्रीन कलर होता है इनका और उनमें सिल्वर लाइंस होती हैं, लेकिन बैक साइड पे जो पत्ते होते हैं वो purple से कलर के होते हैं। और ये देखें, मैं आपके सामने ये सारे जो मेरे पास स्टेम्स हैं इनको क्लीन कर रही हूँ। जो सूखे हुए पत्ते हैं इनको हटा दे रही हूँ, सूखी हुई डालियों को भी मैं कट कर रही हूँ। और जो जो प्लांट की जो स्टेम्स हैं वो उग सकती हैं, वाइबल हैं, अलाइव हैं, उनको मैं सेपरेट कर रही हूँ। तो ये देखें, कई तो बिल्कुल ही स्टेम्स ख़राब हो चुकी हैं, उनके पत्ते मुरझा गए हैं, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगी उन स्टेम्स को उगाने की और रिज़ल्ट्स फिर आपके साथ बाद में कभी शेयर करूँगी। दरअसल इन दिनों मेरे घर में रेनोवेशन का काम चल रहा है, जिसकी वजह से मेरे कुछ plants काफ़ी ख़राब हो गए हैं। तो wandering jew का प्लांट भी उन्हीं में से एक है, लेकिन मेरी कोशिश यही है कि मैं इसको जितना बचा सकूं बचाऊंगी। तो सबसे पहले तो हमने यही करना होता है फ्रेंड्स के प्लांट को हम कट कर लें और क्लीन कर लें जितना भी हो सके। और ये देखिए, मैंने सारे डालियों को अच्छे से धो लिया। अब मैं आपको इसको propagate करना सिखाती हूँ। ये आपने सबसे पहले एक स्टेम लेनी है और हल्का सा फिंगर से आपने एक होल सा बनाना है सॉइल में और स्टेम को रख के चारों तरफ से मिट्टी को प्रेस कर देना है। अब आपके दिमाग में ये भी सवाल आ सकता है कि मिट्टी प्रेस करना क्यों हमारे लिए ज़रूरी होता है। फ्रेंड्स, अगर हम मिट्टी प्रेस नहीं करते हैं तो जो प्लांट की नई नई रूट्स आएंगी उनको हवा लगेगी और उसकी वजह से रूट रॉट भी हो सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि हम जैसे स्टेम लगाएं चारों तरफ से उसकी मिट्टी को अच्छे से प्रेस कर दें ताकि कोई एयर गैप ना रहे, एयर बबल्स रूट के कांटेक्ट में नहीं आने चाहिए। ये देखिए, मैंने दूसरी स्टेम भी लगा दी मिट्टी में। इतना इजी होता है ये wandering jew का प्लांट लगाना। मैं ये अपनी लोकल नर्सरी से फोर्टी रुपीज़ का प्लांट लाई थी दो साल पहले और इसके मैंने बहुत सारे plants बनाए। ये देखिए कि स्टेम है, अभी इस पर कोई leaves नहीं है, सब ड्राई हो गए थे, फिर भी मैं इसको लगा दे रही हूँ क्योंकि इसमें अभी रूट्स वाइबल हैं और स्टेम का कलर भी थोड़ा सा ग्रीन है। और ये अभी मैंने नेक्स्ट स्टेम ले ली है।
इसको भी सिमिलर मेथड से आपने छेद बनाना है मट्टी में। बहुत प्यार से आपने उसमें स्टेम रखनी है, ये देखें इस तरीके से, और चारों तरफ से मट्टी आप प्रेस कर दें। इतना इजी होता है फ्रेंड्स ये Wandering jew का प्लांट grow करना। आप इसको कहीं लगा हुआ देखें या किसी फ्रेंड के घर पे या पार्क में, तो आप अगर इसकी चार या पाँच इंच की स्टेम भी कट करके ले आते हैं तो आपके साथ ये प्लांट हमेशा रहने वाला है। इतना इजी है ये उगाना, स्टेम से propagate बहुत इजीली होता है। और इसके डालियों पे फ्रेंड्स छोटी-छोटी एरियल रूट्स आती हैं, जैसे कि मनी प्लांट की होती हैं। तो हम अगर इसको ज़मीन पे उगाते हैं तो ये पूरा का पूरा ग्राउंड को कवर कर लेता है। बहुत सुंदर ये Ground cover का काम करता है। और वो आप बड़े लॉन्स में या पेवमेंट्स में ऐसा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अपार्टमेंट में रहते हैं तो आप इसको हैंगिंग बास्केट्स में लगाएं, गमलों में लगाएं, बॉटल्स में लगाएं, किसी भी तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। ग्राउंड में लगाएं तो बहुत ही अच्छा है। लेकिन फिर भी अगर इसको आप किसी पेड़ की छाया के नीचे लगाते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। फ्रेंड्स, ये वाला प्लांट डायरेक्ट सनलाइट भी बर्दाश्त करता है, लेकिन उस केस में इसके जो पत्तों की ब्यूटी है वो थोड़ी ख़राब हो जाती है। इतने खूबसूरत नहीं लगते इसके लीव्स जैसे कि अभी आपको दिख रहे होंगे, फ्रंट से ग्रीन और बैक से वॉयलेट। डायरेक्ट सनलाइट में रखने से इसके लीव्स जो हैं वो बड़े अजीब से पर्पल से हो जाते हैं फ्रंट से भी, और उतने खूबसूरत नहीं लगते हैं। तो बेटर होता है कि हम इस प्लांट को इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें। और अब बात कर लें मट्टी की, तो फ्रेंड्स जैसे नॉर्मल मट्टी हम सभी plants के लिए बनाते हैं, सेवेंटी परसेंट हम सॉइल लेते हैं गार्डन की कोई भी नॉर्मल, उसमें हम बीस परसेंट थोड़ी सी रेत मिला देते हैं और टेन परसेंट गोबर की खाद। तो सेम मट्टी आपने इसके लिए भी लेनी है। और एक ख्याल रखना है कि आप इसका जो पॉट लें वो वेल ड्रेन होना चाहिए, जैसे ही पानी डालें फटाफट से ड्रेन हो जाए, पानी इसमें रुकना नहीं चाहिए। तो नेक्स्ट अभी जो मैं grow करने जा रही हूँ ये है Purple heart का प्लांट। ये भी बहुत सुंदर है, इसके लीव्स बहुत खूबसूरत लगते हैं, पूरे पर्पल ही रहते हैं ये। और इसके बीच में हार्ट शेप के पंखुड़ियों वाले छोटे-छोटे से फ्लावर्स आते हैं। तो ये देखिए, मैंने एक डाली अपनी फ्रेंड के घर से ली थी और उसकी मैंने आपके सामने कटिंग्स कट करी है। मनी प्लांट की तरह ही इसको भी हम कटिंग से इजीली लगाते हैं। और मैं इसके लिए कुछ वेस्ट प्लास्टिक की बॉटल्स हैं, इन्हीं का इस्तेमाल कर लूँगी। फिर ये जब बड़ा हो जाएगा और इसमें से स्टेम्स आ जाएंगे तो फिर कट करके किसी अच्छे बड़े प्लांटर में लगा देंगे। अभी इनिशियल जो propagation है उसको करने के लिए तो मैं इन्हीं बॉटल्स को ही यूज़ कर लूँगी। ये भी देखिए ऐसे ही लगाना है, जस्ट मट्टी में आप रख दें स्टेम को और एक छेद बनाना है फिंगर से एंड चारों तरफ से आप सॉइल को प्रेस कर दें। बस इतना ही इजी है। लेकिन फ्रेंड्स, ये प्लांट इतना सुंदर लगता है, इतना इजी टू grow है। आप अभी सामने जो देख रहे हैं बस ऐसे ही उगाना है। और सिमिलरली जैसे wandering jew की केयर होती है, डायरेक्ट सनलाइट में भी रखते तो थोड़ी सी इसकी ब्यूटी ख़राब हो जाती है, पत्ते श्रिंक से हो जाते हैं। इनडायरेक्ट सनलाइट में रखते हैं घर के बाहर, चाहे हैंगिंग बास्केट्स में लगाएं या पॉट्स में लगाएं या बॉटल्स में लगाएं, तो ये बहुत अच्छा ये बढ़ता सा चला जाता है। एक इस प्लांट की थोड़ी सी ख़राब बात है जो मुझे अच्छी नहीं लगती, इसके लीव्स बड़े ही कोमल होते हैं। इसको अगर हम ज़मीन पे रख दें फ्रेंड्स गमले में और पास से अगर निकलें तो अगर ड्रेस का कोई कोना लग जाए, साड़ी का पल्लू वगैरह, तो इसके लीव्स जो है वो बड़ी जल्दी टूट जाते हैं। तो प्रेफर यही करना चाहिए कि इसको कहीं आप ऊंची स्पेस पे रखें बस। और इसमें रख रखाव की कोई ख़ास बात नहीं है। ये देखिए मेरा जो घर के बैक साइड वाली balcony है, मैंने इसमें अभी रख दिए हैं। कुछ तीतर बितर हुए हुए हैं सारे plants. एक समय था जब मैं बहुत खूबसूरती से अपना balconygarden को मेंटेन करती थी और उसके मैंने videos भी लगाए हैं और कुछ videos तो आप लोगों ने बहुत सराहे हैं। तो आप अगर मेरे channel पे नए विजिटर हैं तो आप जाकर के देख सकते हैं। तो आज मैं अब अब बात करती हूँ ये थर्ड प्लांट जो purple leaves वाला होता है, इसको हम dracena बोलते हैं फ्रेंड्स। और इसकी मैंने आपके साथ जो मेन देख रेख की बात करनी है वो ये है कि अगर हम इसको डायरेक्ट सनलाइट में रख देते हैं तो आप देखें इसके लीव्स पे बर्न्स आना शुरू हो जाते हैं। और वही जैसे कि हमारी स्किन बर्न हो जाती है बहुत तेज़ धूप पड़ने में। और अगर हम इसको पानी कम देते हैं गर्मियों में तो इस प्लांट के जो टिप्स होती हैं वो बर्न होना शुरू होएंगी। आपको मैं इसको दिखाती हूँ, मैंने पहले भी इस पर कुछ videos बनाए हैं, उनका लिंक मैंने लगा दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पत्तों की खूबसूरती इसकी भी ऐसी है, फ्रंट से ये purple मजेंटा से होते हैं और कुछ जो नए leaves होते हैं वो ग्रीन होते हैं। ये देखें मैंने इस प्लांट को कैसे उगाया था। एक मैंने इसकी स्टेम ये वाली जिसको मैंने अभी छुआ है, ये मैंने लगाई थी और फिर ये इतना लंबा हो गया था और उससे मैंने कट करके दो लगाई थी। अभी इसके बगल में फिर से एक और स्टेम आ रही है जिसको हम कट करके दोबारा भी grow कर सकते हैं। फिर मैं किसी दिन करूँगी तो आपके साथ दोबारा शेयर करूँगी। अभी अगर आप देखना चाहते हैं तो मैंने लिंक लगा दिया डिस्क्रिप्शन में। ये देखें ये वाली जो स्टेम थी ये तो चली ही नहीं, पर फिर भी मैंने इसको रखा हुआ है प्लांटर में। ये भी वेस्ट बॉटल है मस्टर्ड ऑयल की। और जो दूसरी मैंने स्टेम पेरेंट स्टेम से कट करके लगाई थी, आप ये देखें इसके कितने खूबसूरत पत्ते आ गए हैं। यंगर जो पत्ते होते हैं leaves वो ग्रीन कलर के होते हैं और जैसे जैसे ये मैच्योर होते जाते हैं इनका ये कलर आ जाता है डार्क purple और उसमें थोड़ी थोड़ी पिंकिश मेजेंटा सी लाइंस हो जाती हैं।
केयर करना इसका भी बहुत इजी है, इसको आप वेल ड्रेन्ड सॉइल रखें, कोशिश करें इसको भी डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें, रख भी सकते हैं तो लेकिन थोड़ा सा गर्मियों में लीफ बर्न का चांसेस रहते हैं। आप इनडायरेक्ट सनलाइट में रखते हैं, जैसे कि मैंने अभी यहाँ रख दिया है, थोड़ी सी धूप आती है इस कॉर्नर में balcony के। तो ये हो गया फ्रेंड्स हमारा आज का जो टॉपिक है। ये देखिए ये wandering jew भी अभी थोड़ी देर पहले मैंने लगाया था, इसकी जड़ें पकड़ ली हैं और अच्छे से ये plants की leaves हेल्दी लग रहे हैं, इसमें कोई मुरझाने वाली बात नहीं है। तो बस इतना ही कहूँगी मैं आपको, अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखें, अननेसेसरी घर से बाहर नहीं जाएं। और ये देखिए अभी कंस्ट्रक्शन जारी है, कंप्लीट हो जाने पे मैं फिर से आपके साथ अपने कई सारे plants की इंफॉर्मेशन और videos शेयर करूँगी। तब तक plants लगाते रहें, खुश रहें, हेल्दी रहें। Thank you so much for watching this.